नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों मैं हूँ अभिनतु शांशू पांडे और आप सभी का स्वागत है अभिप्षा की पूरे टीम की तरफ से हम कर रहे हैं परिक्छा की तैयारी और परिक्छा तैयारी के सिल्सिले में जो है आपको सीजी बोर्ड का एक्जाम सेरीज दिखाई देगा अभिप्षा की पूरे प्रयासों के तहत यदि आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमसे लगातार जुड़कर अपनी तैयारी परिक्छा की पूरी तरीके से अच्छी तरीके से करें इसके अलाव यहां पर आपको एडिशनल सपोर्ट मिलेगा जैसे कि आप यहां पर शॉर्ट नोट्स देख सकते हैं माइंड मैप देख सकते हैं इंपोर्टन क्वेस्टन जो हम लोगों ने अपने नोट्स बना के रखे हुए हैं उन सारी चीजों को आप यहां पर प्राप्ट कर लेंग अलग अलग प्रशन देखते जा रहे हैं और अब इसी सिलसले में हम अगली बात कर रहे हैं तो हमारा अगला प्रशनल जो है 2020 में पूछा गया था और इसी तरीके से एक और प्रशनल पूछा गया था जो 2021 में था अब सुक्ष्म तरंगों का उत्पादन किस प्रकार किया जाता है तो दोलायमान आवेशों स्वारा जो है हम रेडियो तरंगों का उत्पादन करते हैं लेकिन सुक्ष्म तरंगों का उत्पादन के लिए हम वैक्ट्यूम ट्यूब यूज करते हैं और यह सारी चीजों से हम सुक्ष्म तरंगों का उत्पादन करते हैं अब इसके सब्सक्समतलगों के दो तो उप्योग क्या हो सकते हैं तो सूप्षमतलगों का उप्योग हम करते हैं गाफ के घ्ञप खाते हैं तो भूजन पकाने की लिए इसका उप्योग किया जाता है अब अगली बात है कि उस विद्दुत चुम्म की तरंग का नाम लिखी है जिसका जो है परास 6 एंग्स्ट्रॉम से 4000 एंग्स्ट्रॉम है तो 6000 से 4000 एंग्स्ट्रॉम तक जो है जो परास वाले विद्दुत चुम्म की तरंगे हैं ये हैं पराबैगनी यूवी ठीक है और परा को सुद्ध बनाने के लिए सर्जिकल इंस्ट्रुमेंट को साफ रखने के लिए और उसके बाद में जो हैं नोटों मिक्की सत्यता की जहांच करने के लिए और क्रिष्टलियर आंतरिक structure को समझने के लिए ठीक है अब इसके बाद में कहते हैं कि लंबी दूरी के प्रसारण के लिए टीवी प्रसारण के लिए क्रित्रिम उपगरह का उपयोग क्यों किया जाता है तो हम लोगों को जो है यहां पर इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि जो लंबी दूरी की जो है जो सिगनले हैं यहां पर जो हम किस तरीके की जो है तरंगों का उपयोग कर सकते हैं यहां पर आप समझिए कि सता मतलब लेयर होता है अब यहां से जो हम कुछ रेडियो तरंगे जैसे की सुक्ष मतरंगे भेजते हैं तो वह क्या होता है कि वह यहां से जाता है और आयनित होके टकरा के वापस आ अब लंबी दूरी तक रेडियो प्रसारण के लिए लगूत अरंगी बैंट का उपयोग किया जाता है क्यों आप लगु तरंघी क्या होती हैं लगु तरंघो का जो व्हर्ट मarna में इंगते हैं अ मोट बहुत दूरी तक भेज़ा जाफ नहीं इनका परास ज़्यादा है कि यह ज़्यादा दूरी तक कहुंचते हैं। इसलिए हम रीडियो प्रसारण में इनका उप्योग कर लेते हैं। आप विविद्भार्ती सुनते हैं। दिल्ली से प्रसारित और उसके बात में रायपूर से पुना प्रसारित। और आप आर्सानी से यहां का विविद भारती छोटे छोटे गाउंगों भी सुन सकते हैं चलिए प्रश्ण कप कथा 2020 का और हमको मिल जाते हैं तीन आंकर अब अगला प्रश्ण हमारा क्या है सिग्नलों के लंबी दूरी तक पसारण है तो सुक्ष्पतरंगे उप्यूक तो होती हैं क्यों कि यह आयन मंडल से परावर्टित हो सकती है और इसके कारण जो है इनको ज्यादा लंबी दूर्यों तक भेजा जा सकता है सुक्ष्पतरंगे लगूतरंगे यह सारी बातें चल रही हैं 2021 में आपको प्रश्णों का प्रैटन देख करके यह चीज़े समझ में आएंगी यह बात सिर्क तीन अंकों की है लेकिन हमकों सीखने के लिए भी कोई बहुंच ज़्यादा बर्डन नहीं है और इसलिए हम आसानी से इनकी तैयारी कर सकते हैं आगे देखते हैं 7800 से दसकी घास साथ तरंग मुदार्द तरअपरास वाले विद्त्यृत चुम्बे की तरंभ का क्या नाम है इसका नाम है अवरक्तकीर ने अवरक्तकीर ने ठीक है और इसके बाद में आता है दसकी घास साथ में चार सो से मतलब करिया जाते हैं कैंसर रोग्यों के लिए और अगरoute किया रुपनियों के रूप में इस परकार से हम अव्रक्त reignosih की लिए होता है और उसके बाद हम अभरत किलनों का उप्योग करते हैं आगे देखिए एक्स क्रिणों की खोज किसने की थी और इसके दो गुन तो एक्स क्रिणों की खोज किसने की थी यह हम डिसकस करेंगे अगले वीडियो में तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद